दॉक्टर वीद प्रकाश मेरा ये हिक्नों से सो लियो बिना किसी प्रयास के आपको एक ऐसी गहरी रिलेक्सेशनी की अवस्था में ले जायेगा जहां आपका सबकॉंसेस मैंड आसानी से साकारात्मक नर्देशों को ग्रहन कर लेता है और स्वभावी क्रोप से आपको गहरी मेंड लाने में मदद फटता है इस गोडियों को बार बार सुनने से आप दिलकुल सुरच्छित और प्रभावी तरीक्मों से गहरी मेंड का आनंग ले पाएंगे और आपके अंदर एक नेमिक गहरी मेंड की भावना विक्सित हो जाएगी तो आईए आज का सिसन शुरू करते हैं एक आराम दायक अंदर के शाथ ये कोशिश करें कि आपके कपड़े बिलकुल धेले हो और जीतना हो सके अपने आपको एक आराम दायक स्थिती मिलाएं अब अपनी आखों को बंद करें और अपनी शाशें तीन चार सेकेंड तक रोप करके रखें और फिर धीरी धीरी शाश को बाहत छोड़ें फिर एक गहरी शाशे लें और धीरी धीरी साश को बाहत छोड़ें ऐसा पांच से छे बार करते रहें जैसे ही आप गहरी शाश लेते हैं आपके सरीर में ज़्यादा उक्सीजन पहुंचता है और जब आप सांस होते हैं तो आपका सरीर आपके सरीर से ज़्यादा रिलेक्स होने लगता है अब आसानी से खुल करके सांस लेना जारी आप रख सकते हैं और खुद को ज़्यादा शांत और रिलेक्स होता हुआ अन्भो कर सकते हैं अब आप में वह संक्रिप दिख रहा है जिससे ये पता चलता है कि आप गहरी निंद की अवस्थान जा रहे हैं जैसे जैसे मैं आप से बाते कर रहा हूं आप और भे ज़्यादा रिलेक्स होते जा रहे हैं इस पर ध्यान बिल्कुल भी न दें कि आप कितनी रिलेक्स की अवस्थाने हैं आप खुशी के साथ और ज़्यादा शान्त और रिलेक्स हो रहे हैं आसानी से आप खुल करके शाशे ले रहे हैं आपका सबकॉंसेस मैंड इस बात से हमेशा सचेत रहेगा कि मैं आप से क्या कह रहा हूं इसलिए मेरी आवाज ध्यान से सुनना कम महतुपुर्ण होते जा रहा है मैं जो कुछ भी कह रहा हूं वह आपका सबकॉंसेस मैंड सबकुछ सुन रहा है वी आपको विशेस ध्यान देने की जरुवत नहीं है आप अपने मन में प्रकृति की शुन्दर्ता का आनंद ले रहे हैं जैसे कि पेडों के बीच में इसे सुरच चमक रहा है आप पाने की कोमल धारा की आवाज भी सुन रहे हैं और पच्छी सुरीले गीत गा रहे हैं आप वहाँ लेटी हुए आराम कर रहे हैं यह इतना आराम दायक है यह आप अपने पूरे जीवन में पहले कभी इतना ज़्यादा रिलेक्स महसूस नहीं किया जैसे जैसे आप शांत और आराम दायक का आनंद ले रहे हैं आपके शिर्शे आपके पैरों तर आपके पूरे शरीर में एक सुखदक अंभो हो रहा है आप रिलेक्स महसूस कर रहे हैं ज़्यादा आराम दायक और भी ज़्यादा सुरच्छिद और जब आप अपनी आखें बंद करके लेते ही हैं तो आप इतने रिलेक्स वह खुश हैं कि इससे ज़्यादा रिलेक्सिशन और ज़्यादा शांत अवस्था में जा रहे हैं ऐसा लग सकता है कि आप मींद की वस्था में जा रहे हैं कई बार ऐसा होता है कि कई बार ऐसा लगे कि मेरी आवाज काफी दोर से आ रही है या फिर ऐसा भी हो सकता है जब मैं आप से बात कर रहा हूं और मेरी आवास आपको सुना ही न पड़े लेकिन कोई बात नहीं क्योंकि मेरी बात आपका सबकॉंसिस मैंड मेरे कहे हर शब्द को सुन रहा है और मैं जो कुछ भी कह रहा हूँ उसे सच कर रहा है मैं चाहता हूँ कि आप कलपना करें कि आप एक नर्म कालीन युक्ति सीड़ियों से नीची उतर रहे हूँ अपने मजबूती के साथ सिलिंग को पकड़ रखा है जैसे ही मैं दस से एक तक गिनूँगा आप इस सीड़ी से उतरेंगे और एक शांत और रिलेक्स आवस्था की गहराई में चले जाएंगे तो अब तयार हो जाएए दस आप पहले कदम को नीचे ले जा रहे हैं नौ एक कदम और नीचे आठ मेरी आवाज आपको अपनी और आकरशुत करेगा साथ छे आप और नीचे उतर रहे हैं और गहराई में जा रहे हैं पांच चार और भी गहरी अवस्था और भी जादा आनंदा रहा है तीन गहरी और गहरी रिलेक्सेशन में जा रहे हैं दो जहां कहीं भी आप मेरी आवाज सुनेंगे मेरी कहीवी हर पोजेटिव बात आपको अपनी और खीच लेगा एक अब आपके सामने एक कमरा है ये कमरा सिर्फ आपके लिए है और आप इस कमरे के अंदर जा रहे हैं आप धीरी धीरी चारो तरब देखती हैं इस कमरे में सब कुछ आपके हिसाब से ही है फरनीचर, फरसें, सजावाट और लाइटें बिलकुल आपके मन मताविक है जिस तरह आपको पशंद है और यहाँ बहुत ही सांदार पुष्टक है आप चाहते हैं या आपके लिए है आप बिश्टर पर लेटने का फैसला कर रहे हैं यह काफी आराम दायक है आप एक गहरी नीन में सोएं आप चादर ओढ़ लेते हैं और तक्ये को सिर के नीचे रख लेते हैं आपको लगता है कि यह एक ऐसी जगह है जहां आपको अगर जरुवत है तो जीतनी दिर तक चाहें सो सकते हैं एक आराम दायक नीन में जा रहे हैं गहरी और गहरी और भी गहरी नीन हर गुजरते पल के साथ आपकी नीन और गहरी होती जा रही है आप एक गहरी रिलेक्सेशन नीन में जा रहे हैं बहुत लंबे समय के बाद बहुत आरामदायक निन्द महसूज कर रहे हैं और कभी भी इस तरह की निन्द चाहते हैं तो बस आपको इतना करना है कि आप अपने बिश्टर पर लेट जाएं और एक आरामदायक इस्तिती में लाएं गहरी आराम से सांस को लेते रहें और हर सांस के अंत में कहें मेंड नेंड नेंड आप तीसरी सांस के अंत में पाएंगे या आप इस सब्द के खतम होती ही आपको एक गहरी मेंड आ जाएगी क्योंकि आप इस वक्त इस कमरे में आते हैं जो सिर्फ आप के लिए है आप एक गहरी मेंड की अवस्था में डूब जाते हैं आप आने वाले दिनों हटों महिनों को इस से ज्यादा करते हैं ताकि आप अपने आपको रिलैक्सेशन की गहरी से गहरी अस्तर तक ले जा सकें और एक गहरी मेंड के बाद हर दिन तरो ताजक और रिलैक्स्ट महसूस कर सकें अब आप इस गहरी मेंड का आनंद लेगे अब मैं एक से पांच तक गिनूँगा मेरी पांच गिनते ही आप अपने आखें खोल लेंगे आप बहुत ही अच्छा और रिलैक्स महसूस कर रहे हैं और आपको ऐसा लगेगा जैसे आपने गहरी निंद ली हो एक आप धीरी धीरी निंद से वापस आ रहे हैं दो आप बहुत ही अच्छा अंभव कर रहे हैं तीन आपका दिमाग बिल्कुल किलियर है और ऐसा लग रहा है जैसे पूरी रात एक गहरी निंद ली हो चार आप धी आखें धीरी धीरी खिल रही हैं और पांच आप याखें पूरी तरह से खुल चुकी है पूरी तरह से जागे ही और बहुत ही अच्छा अंभव कर रहे हैं